हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं मीना। सफ़ेद बाल को काला करने के लिए अगर आप हेयर डाई कलर का इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपके बाकी के काले बाल भी सफ़ेद हो जाते हैं, डैमेज होते हैं सो अलग, और बालों का टूटना झड़ना स्टार्ट हो जाता है सो अलग। तो मेहंदी अगर आप अप्लाई करते हैं अपने बालों को कलर करने के लिए तो उससे आपके बाल ऑरेंज कलर के हो जाते हैं, ठीक है, काले होने के बजाय ऑरेंज कलर के हो जाते हैं। तो क्या वो तरीका है जिससे आप अपने बालों से, मेहंदी से ही अपने बालों को काला कर सकते हैं, डार्क ब्राउन कलर दे सकते हैं, तो वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा। बिल्कुल नेचुरल तरीके से आप अपने बालों को काला कर सकते हैं। कुछ ऐसे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कुदरत की देन है, जिन्हें मेहंदी में मिक्स करके, मेहंदी भी एक नेचुरल है, बिल्कुल कुदरत की देन है, तो मेहंदी में ही कुछ ऐसी नेचुरल चीज़ें मिक्स करेंगे जिससे आप अपने बालों को काला कर सकेंगे, वो भी बिल्कुल नेचुरल, बिना केमिकल के, ठीक है, जो आपके बालों को बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगा, बल्कि आपके बालों को फ़ायदा मिलेगा, ठीक है, बालों की और भी समस्याएं जो हैं वो आपकी दूर होंगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, जो आप हमेशा भूल जाते हैं सो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो चलिए अभी शुरू करते हैं, जान लीजिए कैसे आप अपने बालों को नेचुरली काला कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको चाहिए एक लोहे का बर्तन। लोहे का बर्तन नहीं है तो आप एल्यूमिनियम स्टील का भी ले सकते हैं, लोहे का लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया, आपकी रेमेडी जो है और भी ज़्यादा ज़बरदस्त बनेगी, ठीक है। उसमें आपको डालना है एक गिलास पानी और गैस का फ्लेम मीडियम फ्लेम फ्लेम पर ऑन कर दें, ठीक है। अभी पानी में आपको डालना है एक चम्मच चाय का पत्ती, एक चम्मच कलौंजी और एक चम्मच आपको लेना है मेथी दाना, ठीक है। चाय पत्ती आपके बालों को कलर देने के साथ साथ आपके बालों को अच्छे से कंडीशनिंग का भी काम करती है, बालों को स्मूथ सिल्की बनाने में बहुत हेल्पफुल है। कलौंजी आपके सफ़ेद बालों को काला करने में बहुत बढ़िया काम करती है, गुणों से भरपूर है सफ़ेद बालों को काला करने के लिए, ठीक है। और मेथी दाना, मेथी दाना आपके बालों को काला करने के लिए तो फ़ायदेमंद है ही, अगर बालों की टूटने झड़ने की प्रॉब्लम है वो भी दूर होकर के बालों की रीग्रोथिंग में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देती है मेथी दाना, ठीक है। अब इन्हें आपको पकाना है, तब तक पकाएं जब तक पानी जो है आधा ना रह जाए, मतलब पानी एक गिलास लिया था, जब तक पानी जो है आधा गिलास ना रह जाए तब तक आपको इन्हें उबालना है, ठीक है।
अभी आप देख सकते हैं पानी आधा रह चुका है तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे आप ढककर छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए, ठीक है। ठंडा होने के बाद किसी भी स्ट्रेनर की हेल्प से या फिर सूती मखमल के कपड़े की हेल्प से इसे अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे, ठीक है। अभी वही बर्तन लेंगे जिस बर्तन में इस पानी को हमने बनाया था, ठीक है। तो अभी आपको लेनी है कोई भी हर्बल मेहंदी। यहाँ पर मैंने पतंजलि की हर्बल केश कांति हर्बल मेहंदी का इस्तेमाल किया है। आप भी इस मेहंदी का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत बढ़िया है, बिल्कुल नेचुरल है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल है ये मेहंदी, ग्रीन पैकेट वाली, ठीक है। तो इसके मैंने दो चम्मच लिए हैं और दो चम्मच आपको लेनी है इंडिगो पाउडर, दो चम्मच मेहंदी, कोई भी हर्बल मेहंदी, दो चम्मच इंडिगो पाउडर, ठीक है। और लास्ट में आपको चाहिए आंवला पाउडर, ठीक है। तो एक से दो चम्मच आप इसमें आंवला पाउडर डाल दें, बिल्कुल सेम क्वांटिटी में। दो चम्मच मेहंदी, दो चम्मच इंडिगो पाउडर, दो चम्मच आंवला पाउडर। अभी वही वाटर लेंगे जो हमने तैयार किया था, चाय पत्ती, मेथी दाना, कलौंजी का, ठीक है। और थोड़ा थोड़ा डालकर इसमें मिक्स करते रहें, एकदम से मत डालिएगा इस पानी को, थोड़ा थोड़ा डालकर इसे मिक्स मिक्स कीजिए अच्छे से, कोई भी लम्स इसमें नहीं रहने चाहिए। तो मेहंदी को अच्छे से घोल लीजिए, ठीक है। और घोलने के बाद इसे आप ढककर कम से कम दो घंटे के लिए छोड़ दें। और दो घंटे के बाद बिल्कुल साफ़ सुथरे बालों पर, ना तो आपके बालों पर धूल मिट्टी हो ना ही तेल लगा हो, बिल्कुल साफ़ सुथरे बालों पर आप इस मेहंदी का इस्तेमाल कीजिए। देखिए दोस्तों, मेहंदी आपके बालों को ऑरेंज कलर देती है, लाल रंग देती है, तो इंडिगो पाउडर जो नील पत्ती का पाउडर है वो आपके बालों को नीला रंग देता है। सो लाल और नीला रंग मिक्स होकर के आपके बालों को काला रंग देता है। इस तरीके से आप अपने बालों को काला रंग दे सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल नेचुरल, बिना किसी केमिकल के। और हाँ दोस्तों, ये पतंजलि मेहंदी, इसमें ऑलरेडी दस चीज़ें, दस नेचुरल चीज़ें मिक्स हैं जो हमने मिक्स की हैं। चाय पत्ती, कलौंजी, मेथी दाना, आंवला पाउडर, इंडिगो पाउडर, ये ऑलरेडी मिक्स हैं, ठीक है। इनके साथ साथ पांच चीज़ें और हैं नेचुरल चीज़ें जो इस पतंजलि मेहंदी में मिक्स हैं, बिल्कुल हर्बल है ये मेहंदी। लेकिन फिर भी इस मेहंदी को और भी ज़्यादा ज़बरदस्त बनाने के लिए, गुणकारी बनाने के लिए हमने फिर से मिक्स की हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी मेहंदी को ज़बरदस्त बना सकते हैं, अपनी बालों को, सफ़ेद बालों को काला करने के लिए। तो इसे आप कम से कम दो घंटे के लिए लगाकर छोड़ दें अपने बालों पर, ठीक है। अच्छे से लगा करके दो घंटे के लिए छोड़ दें। दो घंटे के बाद बिल्कुल साफ पानी से, ना तो आपको साबुन का इस्तेमाल करना है और ना ही शैम्पू का। अगले दिन आप शैम्पू कर सकते हैं, उस दिन आप बिल्कुल सादे पानी से अपने बालों को धो लें, ठीक है। और बालों को धोने के बाद आप रिज़ल्ट देख सकते हैं।
तो आपके बाल बहुत ही सिल्की सॉफ्ट होने के साथ साथ आपके बाल बहुत अच्छे से कलर हो जाएंगे, ठीक है। फर्स्ट एप्लीकेशन में देखिए आपको डार्क ब्राउन कलर मिलेगा, ठीक है, डार्क ब्राउन कलर मिलेगा। जब आप सेकंड टाइम, थर्ड टाइम इसे इस्तेमाल करेंगे तो वो कलर जो है वो डार्क होता जाएगा। आप हफ्ते में एक बार, पंद्रह दिनों में एक बार इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे जैसे आप इस्तेमाल करेंगे वैसे वैसे आपके बालों को डार्क कलर मिलता जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने बालों को बिल्कुल नेचुरली काला कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। मुझे पूरी उम्मीद है जो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, यूज़फुल रहेगा। मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you.